Dear students, your today's class, second subject is Maths. बच्चों, आज की आपकी लास का second subject है Maths, है ना? और आज का हमारा topic है number 3. अब आप देखेंगे कि number 3 तो आपने बहुत पहले बनाना सीख लिया था, उसकी बाद तो आप number 7 तक numbers बनाना सीख गया हैं. लेकिन आज हम क्या करेंगे number 3 को आपने पहले previous classes में dot पर बनाना सीखा था, आज हम number 3 को without dot बनाने की practice करेंगे, कि इसको without dot हम कैसे बना सकते हैं, ओकी, इसके लिए आपको, आपकी मैर्च की copy निकालनी है, और मैर्च की copy में मम्मी से इस टाइप से format त्यार करवाना है, और फि जैसे यहां पर मैंने number 3 बना हुआ है, उसके just नीचे वाले one और two block आपको छोड़ने है, और फिर number 3 बनाना है, कैसे बनाएंगे, आप block में उपर की तरह पैंसिल को रखेंगे, एक छोटी सी curve line बनाएंगे, जो कि right hand को move होगी, और फिर उसके साथ में एक और curve line बना देंग है, उसके बात क्या करेंगे, जहां पर आपने number 3 बनाया है, उसके just बात वाले नीचे के one और two block छोड़ देंगे, फिर से number 3 इसी तरह से बनाएंगे, ब्लाउप लोपर की तरह पैंसिल को रखेंगे, curve line बनाएंगे, फिर एक और curve line बनाएंगे, ये क्या बनाएंगे, ये क् करेंगे, one or two block छोड़ देंगे, दो curve line को हम कैसे join करते हैं, वैसे ही आपको number 3 बनाने की practice करना है, फिर बात में one or two block skip करेंगे, छोड़ेंगे, फिर से number 3 बनाएंगे, फिर one or two block छोड़ेंगे, फिर से number 3 curve line, one more curve line, ये क्या बिन गया, number 3 और number 3 हमने कैसे बनाया है, without dot बनाया है, without dot बनाने की practice करी है, अब इतना करने के बाद आपको क्या करना है, फिर one pass उपर की तरफ देखना है, ये number 3 लिखा है, उसके बाद वाले two block आपको skip करने है, और number 3 बनाना है, आगे भी ऐसी sequence के आपको चलना है, इसी format के अनुटा, अनुसार, okay, dear students, ये आज आपका math subject का work है, आप ऐसा format ममी से त्यार करवाएंगे और उस पर number 3 बना का अपना work complete करेंगे, और फिर work मुझे sand करेंगे, okay, now my class is over, हरे किशना लाप यू,